Welcome to civil service study, welcome back. UPSC civil सेवा का अगला टेस्ट लगाते हैं, टेस्ट नंबर 359। आज है डेट, जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है, डेट 27 मई 2020। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 359 तक पहुँच सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 1 पर। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, थायराइड ग्रंथि गर्दन के सामने वाले हिस्से में पाई जाती है। आंकड़ों के अनुसार प्रत्येक 10वां वयस्क हाइपोथायराइडिज्म रोग से ग्रसित है। थायराइड ग्रंथि में, थायराइड रोग में थायराइड ग्रंथि आवश्यकता से अधिक थायराइड हार्मोन्स का उत्पादन करती है। देखिए, थायराइड ग्रंथि से निकलता है थायरॉक्सिन हार्मोन्स, उसको थायराइड हार्मोन्स भी कह सकते हैं। तो करेक्ट है पहला वाला स्टेटमेंट, करेक्ट है दूसरा वाला स्टेटमेंट, लेकिन तीसरा गलत है, क्योंकि थायराइड रोग में थायराइड ग्रंथि अल्प मात्रा में थायराइड हार्मोन्स या थायरॉक्सिन हार्मोन्स का उत्पादन करती है, ना कि अधिक मात्रा में। एलिमिनेट करिए और उत्तर लगा दीजिए क्या, केवल एक और दो। तो देखिए, पूछा गया क्यों प्रश्न ये वाला। हाल ही में 25 मई को विश्व थायराइड दिवस, वर्ल्ड थायराइड डे मनाया गया और थायराइड के संबंध में जागरूकता फैलाने और इसके उपचार हेतु लोगों को शिक्षित करने के उद्देश्य से प्रत्येक 25 मई को विश्व थायराइड डे मनाया जाता है। इस दिवस की स्थापना मुख्य रूप से थायराइड के नए उपचार के बारे में जागरूकता बढ़ाने और शिक्षा तथा रोकथाम कार्यक्रमों की तत्काल आवश्यकता पर ध्यान केंद्रित करने के लिए विश्व स्तर पर अमेरिकन थायराइड एसोसिएशन और यूरोपीय थायराइड एसोसिएशन के नेतृत्व में चल रहे अभियान के एक हिस्से के रूप में कब की गई थी? 2008 में की गई थी। अब देखिए, थायराइड ग्रंथि जो है गर्दन के सामने वाले हिस्से में पाई जाती है। एक अनुमानित आंकड़े के अनुसार, क्या कहते हैं आंकड़े, प्रत्येक 10वां वयस्क हाइपोथायराइड रोग का शिकार है। इस रोग में थायराइड ग्रंथि पर्याप्त मात्रा में थायराइड हार्मोन्स का उत्पादन नहीं कर पाती। तीसरा वाला स्टेटमेंट गलत है, जो कहता था कि आवश्यकता से अधिक उत्पादन करती है, तो आवश्यकता से अधिक नहीं, बहुत कम मात्रा में उत्पादन करती है, पर्याप्त उत्पादन नहीं कर पाती। दूसरा प्रश्न है, कांगड़ा की चाय के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर और बताना कि इनमें से कौन सा सही होगा। देखिए, कांगड़ा चाय जो है हरी और काली दोनों प्रकार की होती है। इसका निर्यात पेशावर के रास्ते काबुल और मध्य एशिया में किया जाता है। कांगड़ा की चाय को भौगोलिक संकेतक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जीआई टैग प्राप्त है। देखिए, चूंकि इसको जीआई टैग प्राप्त है, आपको पता होना चाहिए कि काली और हरे दाने वाली दोनों होती है और पेशावर के रास्ते काबुल और मध्य एशिया में जाती है। सारे के सारे करेक्ट हैं, डी एस का उत्तर।
तो उपरोक्त सारे के सारे कथन सत्य हैं कांगड़ा की चाय के संदर्भ में। तो कांगड़ा भारत के सबसे छोटे चाय क्षेत्रों में से एक है। कांगड़ा चाय जो है वो हरी और काली दोनों प्रकार की होती है। काली कांगड़ा चाय स्वाद में मीठी होती है, जबकि हरी कांगड़ा चाय का जो स्वाद है वो सुगंधित लकड़ी के समान होता है। इसका निर्यात पेशावर के रास्ते काबुल और मध्य एशिया में किया जाता है। कांगड़ा चाय को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन प्राप्त है और न्यूज़ में थी ये। क्वेश्चन नंबर थ्री है, हिमालयन हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान IHBT के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है। देखिए, हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान की स्थापना भारत सरकार द्वारा सितंबर 1942 में एक स्वायत्त निकाय के रूप में की गई थी। हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा संपूर्ण भारत में CSIR की मौजूदगी में अड़तीस राष्ट्रीय प्रयोगशालाओं का संचालन किया जा रहा है। बिल्कुल किया जा रहा है, करेक्ट है। दूसरा स्टेटमेंट, सितंबर 1942 में एक स्वायत्त निकाय के रूप में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी सही है। सी है इसका उत्तर। तो देखिए, उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। हिमालयन जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान IHBT की स्थापना भारत सरकार द्वारा सितंबर 1942 में एक स्वायत्त निकाय के रूप में की गई थी और हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा संपूर्ण भारत में CSIR की मौजूदगी में अड़तीस राष्ट्रीय प्रयोगशालाओं, उनतालीस दूरस्थ केंद्रों, तीन नमोन्मेषी कॉम्प्लेक्सों और पाँच यूनिटों के सक्रिय नेटवर्क का संचालन किया जा रहा है। अब देखिए, पूछा क्यों गया ये सवाल। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस 21 मई के अवसर पर, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया गया 21 मई को। इसके अवसर पर हिमालय हिमाचल प्रदेश के पालमपुर स्थित हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान में आयोजित सेमिनार में वैज्ञानिकों द्वारा इस बात की पुष्टि की गई कि कांगड़ा की जो चाय है ना, उसमें ऐसे गुण विद्यमान हैं जो कोरोना वायरस के संक्रमण से प्रभावी रूप से लड़ सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में प्रोफेसर देवराय की अध्यक्षता में मधुमक्खी पालन विकास समिति का गठन किया गया। इस समिति की क्या सिफारिशें हैं? पहला स्टेटमेंट है, मधुमक्खियों को कृषि उत्पाद के रूप में देखा जाना चाहिए। भूमिहीन मधुमक्खी पालकों को किसान का दर्जा दिया जाना चाहिए और मधुमक्खी पालकों को राज्य राज्य सरकार द्वारा प्रशिक्षण और विकास की सुविधा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। ये बिल्कुल सारी की सारी सिफारिशें हैं। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए, प्रोफेसर देवराय की अध्यक्षता वाली समिति की प्रमुख सिफारिशें देख लीजिए। मधुमक्खियों को कृषि उत्पाद के रूप में देखा जाना चाहिए तथा भूमिहीन मधुमक्खी पालकों को किसान का दर्जा दिया जाना चाहिए। मधुमक्खियों की पसंद वाले पौधों को सही स्थानों पर लगाना चाहिए तथा ऐसे बागानों का प्रबंधन महिला स्वयं सहायता समूहों को सौंपा जाए।
मधुमक्खी पालकों को राज्य सरकारों द्वारा प्रशिक्षण और विकास की सुविधा उपलब्ध कराई जानी चाहिए और शहद सहित मधुमक्खियों से जुड़े अन्य उत्पादों के संग्रहण, प्रसंस्करण और विपणन के लिए राष्ट्रीय और क्षेत्र स्तर पर अवसंरचनाओं का विकास किया जाना चाहिए। सारी की सारी सिफारिशें बिल्कुल जायज़ हैं प्रोफेसर देवराय समिति की। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, खनन, उत्खनन और रेत खनन पर प्रतिबंध लगाया जाए, किसी नई ताप विद्युत परियोजना की अनुमति ना दी जाए, किंतु प्रतिबंधों के साथ पन बिजली परियोजनाओं की अनुमति दी जाए। मधुमक्खी पालकों को राज्य सरकारों द्वारा प्रशिक्षण और विकास की सुविधा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। अब बताइए उपरोक्त में से कौन सी कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिशें हैं? तो सबसे पहले तो डी को एलिमिनेट करिए क्योंकि यह प्रोफेसर देवराय की है, बाकी पहला सही है, दूसरा सही है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और दो। तो देखिए, कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिशें देख लीजिए। खनन, उत्खनन और रेत खनन पर प्रतिबंध लगाया जाए, किसी नई ताप विद्युत परियोजना की अनुमति ना दी जानी चाहिए, ना दी जाए, किंतु प्रतिबंधों के साथ पन बिजली परियोजनाओं की अनुमति दी जाए। नए प्रदूषणकारी उद्योगों पर प्रतिबंध लगाया जाए और बीस हज़ार वर्ग मीटर तक के भवन एवं निर्माण परियोजनाओं की अनुमति दी जा सकती है, किंतु टाउनशिप पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाने की बात कही गई है समिति ने। और अतिरिक्त सुरक्षा उपायों के साथ वनों के डाइवर्जन, फॉरेस्ट डाइवर्जन की अनुमति दी जा सकती है। ये सारी की सारी कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिशें हैं। कस्तूरी रंगन समिति अभी न्यूज़ में थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पारिस्थितिक दृष्टि से संवेदनशील क्षेत्र, इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज़ के संदर्भ में विचार करना है आपको। देखिए, यह संरक्षित क्षेत्रों, राष्ट्रीय उद्यानों और वन्य जीव अभ्यारण्यों के आसपास 10 किलोमीटर के भीतर स्थित क्षेत्र होता है। इसे पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा अधिसूचित किया जाता है। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका उत्तर। तो देखिए, पारिस्थितिक दृष्टि से संवेदनशील क्षेत्र, इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज, संरक्षित क्षेत्रों, राष्ट्रीय उद्यानों और वन्यजीव अभ्यारण्यों के आसपास 10 किलोमीटर के भीतर का क्षेत्र होता है और इसे वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत Ministry of Environment, Forest and Climate Change के द्वारा अधिसूचित किया जाता है। इसका मूल उद्देश्य क्या है? इसका मूल उद्देश्य है राष्ट्रीय उद्यानों और वन्यजीव अभ्यारण्यों के आसपास कुछ गतिविधियों को विनियमित करना, ताकि संरक्षित क्षेत्रों को शामिल करने वाले संवेदनशील पारिस्थितिक तंत्र ऐसी गतिविधियों के नकारात्मक प्रभावों को कम किया जा सके। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। मेरा पानी मेरी विरासत योजना के संदर्भ में विचार करना है। देखिए, केंद्र सरकार द्वारा जल संरक्षण के उद्देश्य से मेरा पानी मेरी विरासत योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के माध्यम से सरकार पानी की अधिक खपत वाले धान के स्थान पर ऐसी फसलों को प्रोत्साहित करेगी जिनके लिए कम पानी की आवश्यकता होती है।
देखिए दूसरा वाला करेक्ट है, पहला गलत है क्योंकि हरियाणा की सरकार, हरियाणा सरकार की योजना है, केंद्र सरकार की नहीं है। दूसरा वाला भी अगर गलत हो जाता, अगर यहाँ लिखा होता इस योजना के माध्यम से राज्य सरकार या केंद्र सरकार को इंडिकेट कर देता तो, तो केवल सरकार है इसलिए सही है, केवल दो सही है यहाँ पर। तो देखिए कथन एक सही नहीं है क्योंकि हरियाणा राज्य सरकार द्वारा जल संरक्षण के उद्देश्य से मेरा पानी मेरी विरासत योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के माध्यम से सरकार, इस योजना के माध्यम से राज्य सरकार जो है पानी की अधिक खपत वाले धान के स्थान पर ऐसी फसलों को प्रोत्साहित करेगी जिनके लिए कम पानी की आवश्यकता होती है। योजना के तहत आगामी खरीफ फसल के दौरान धान के अलावा अन्य वैकल्पिक फसलों की बुआई करने वाले किसानों को प्रोत्साहन राशि के रूप में प्रति एकड़ सात हज़ार रुपये भी दिए जाएंगे। एक एकड़ में कितने बीघा होते हैं? छः बीघा। छः बीघा पर सात हज़ार रुपये मिलेंगे। आठवां प्रश्न है, विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूह पीवीटीजी मतलब पार्टिकुलरली वुलनरेबल ट्राइबल ग्रुप के संदर्भ में विचार करना है आपको। देखिए आदिवासी समूहों में पीवीटीजी अत्यधिक कमज़ोर हैं। इन्हें यह पीवीटीजी दर्जा 1973 में ढेबर आयोग ने दिया था। गृह मंत्रालय द्वारा 75 जनजातीय समूह को विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय क्षेत्र समूहों के रूप में वर्गीकृत किया गया है, मतलब पीवीटीजी के रूप में वर्गीकृत किया गया है। सारे के सारे करेक्ट हैं, ये आंसर इसका हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। तो देखिए पीवीटीजी के संदर्भ में सभी कथन यहाँ पर सही हैं। विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूह की कुछ बुनियादी विशेषताएं निम्नलिखित हैं, देख लीजिए उनको। इसमें अधिकतर समरूपता पाई जाती है, इनकी कोई लिखित भाषा नहीं होती कि इनकी पीवीटीजी की, और इनका शारीरिक कद जो है वो अपेक्षाकृत अलग होता है, particularly vulnerable tribal group. Question number nine है, हाल ही में समाचारों में रहा गिलोय क्या है? कोरोना वायरस के उपचार हेतु कोई यूनानी टेक्निक है क्या? कोरोना वायरस उपचार के बाद की स्थिति है, या फिर सार्स कोव टू वायरस के आरएनए का द्विगुणन है, या फिर विभिन्न प्रकार के बुखारों तथा मधुमेह रोग के उपचार हेतु उपयोग में लाई जाने वाली औषधि है। यह बुखार वायरल बुखार या मलेरिया बुखार कोई भी हो सकते हैं। देखिए गिलोय कोई यूनानी टेक्निक नहीं है, कोरोना वायरस के उपचार के बाद की स्थिति भी नहीं है, आरएनए का द्विगुणन नहीं है सार्स कोव टू के। विभिन्न प्रकार के बुखारों तथा मधुमेह रोग के उपचार हेतु उपयोग में लाई जाने वाली औषधि है ये। इसका उत्तर है बी। न्यूज़ में है गिलोय, तो गिलोय और अन्य उत्पादों का विपणन करने वाली आदिवासी एकात्मिक सामाजिक संस्था ने हाल के दिनों में काफ़ी प्रगति दर्ज की गई है और कातकारी समुदाय, कातकारी समुदाय के एक समूह ने आदिवासी एकात्मिक सामाजिक संस्था के जरिए कातकारी जनजातियों के विभिन्न कार्यों को सुगम बनाने का कार्य जो है वो आरंभ किया है हाल ही में। देखिए समूह द्वारा, समूह द्वारा स्थानीय बाजारों में गिलोय को बेचने का उद्यम आरंभ किया गया है और इस उद्यम से अधिक से अधिक जनजाति समूह इस संस्था के साथ जुड़ रहे हैं।
बात करें गिलोय की तो देखिए आयुर्वेद में गिलोय गुडूची के नाम से विख्यात है, जिसका उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है। गिलोय विभिन्न प्रकार के बुखारों जैसे वायरल बुखार, मलेरिया बुखार आदि तथा मधुमेह के उपचार में इसका उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग पाउडर या क्रीम के रूप में भी किया जाता है गिलोय। तो सीधा सीधा पूछा जा सकता है, चार ऑप्शन देखिए कि है क्या गिलोय। चलिए दसवां प्रश्न है, ओपन स्काई संधि के संदर्भ में कौन सा एक असत्य है? ये कई दिन से न्यूज़ में इम्पोर्टेंट है, हर टॉपिक को याद रखिए इसके। तो देखिए यह जो संधि है वर्ष 2002 में अमेरिकी राष्ट्रपति George W Bush, George W Bush के प्रशासन के दौरान प्रभाव में आई। यह जो संधि है अमेरिका और रूस सहित चौंतीस हस्ताक्षरकर्ता हस्ताक्षरकर्ता देशों को संधि में शामिल अन्य देशों की सीमाओं में सैन्य गतिविधियों की जांच के लिए गैर हथियार वाले निगरानी विमानों की उड़ान की अनुमति देती है। सदस्य देशों द्वारा इस संधि पर हस्ताक्षर मार्च उन्नीस सौ बयानवे में फिनलैंड की कैपिटल हेलसिंकी में किए गए थे और भारत इस संधि में 2004 में शामिल हुआ। किसको एलिमिनेट किया जाए ओपन स्काई संधि के संदर्भ में? पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा भी करेक्ट है। भारत इस संधि का सदस्य नहीं है। तो देखिए विकल्प डी यहाँ पर सही नहीं है क्योंकि भारत इस संधि का सदस्य नहीं है। विगत कुछ दिनों से चर्चा में रहने वाली इस संधि से अमेरिका ने हाल ही में बाहर निकलने की घोषणा की है, ये तो सभी को पता चल गया होगा। और इस संधि की अवधारणा शीत युद्ध के शुरुआती वर्षों के दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति ड्वाइट आइजनहावर ने प्रस्तुत की थी। और इस संधि का उद्देश्य क्या है? सदस्य देशों के बीच विश्वास को बढ़ावा देना और परस्पर सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय स्थिरता को मजबूती प्रदान करना। तो ये दस प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा एक से दो बार। धन्यवाद।